इस लड़के को आईस्प्रीम बिल्कुल दी पसंद नहीं है, लेकिन इसके माता-पिता से रोज आईस्प्रीम खिलाते हैं, अगर वो नहीं खाता तो उसे मारते पीटते हैं, इसलिए बच्चा चुपके से आईस्प्रीम को टॉयलेट में फ्लेश कर देता है, तभी कुछ आ आईस्प्रीम खा लेते हैं, तो वो आईस्प्रीम के गुलाम बन जाते हैं, अपने घर में इतनी सारी आईस्प्रीम देखकर लड़के को महसूस होता है कि आईस्प्रीम में कुछ आजीव बात है, इसलिए वो अपने पैरंस के सामने आईस्प्रीम ना खाकर सेविंग को लेकिन ये देखकर उसके पिता को उस पर शक होने लगता है।